नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube चैनल में जिसका नाम है UP BOARD math science. मैं आपका दोस्त और होस्ट इमरान खान। जैसा कि हमने और हमारी टीम ने आपसे वादा किया था कि आगे आने वाले दिनों में हम लोग class 10th के भी विज्ञान विषय के मल्टी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का क्लियरिफिकेशन आपके सामने लेकर के आएंगे। तो आज हम अपने वादे को निभाने जा रहे हैं। अब आपको हमारे चैनल पर class 10th science विषय के मल्टी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का क्लियरिफिकेशन मिलेगा और हम लोग यहां पर भी नगीन पब्लिकेशन या NOOTAN PUBLICATION कुमार मित्तल जी के द्वारा जो लिखित पुस्तक है उसी के मल्टी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का क्लियरिफिकेशन करेंगे। आपको बताना चाहते हैं कि इस बार कुमार मित्तल जी की बुक अपडेटेड वर्जन मार्केट पे अवेलेबल हो गया है। लास्ट टाइम आपने देखा होगा कि बुक ब्लैक एंड व्हाइट छपी हुई थी, बट इस बार जो बुक है वो कलरफुल छपी हुई है और इन इस बार इन्होंने बुक में एनसीईआरटी की गाइडलाइन का पालन किया हुआ है। और एक खास बात और भी है, यदि आप कुमार मित्तल की बुक को लेते हैं विज्ञान विषय के लिए तो यहां पर इन्होंने दो तरह के अभ्यास बनाए हुए हैं। पहले एनसीईआरटी के अभ्यास को पूरी तरीके से हल करके दिखा दिया है पाठ के अंत में, और इन्होंने एक अपना भी अभ्यास बनाया हुआ है जिसे आपको अपने जो आपने कॉन्सेप्ट क्लियर किया है पूरे लेसन से उसके दम पर हल करना है। तो समय ना बर्बाद करते हुए जो पहला अध्याय है विज्ञान विषय का, रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण, इसके मल्टी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का क्लियरिफिकेशन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक आपकी स्क्रीन पर। प्रश्न संख्या एक के अनुसार तृप्त निकिल चूर्ण की उपस्थिति में एथिलीन तथा हाइड्रोजन की अपक्रिया कहलाती है। चार विकल्प दिए गए हैं, प्रतिस्थापन अपक्रिया कहलाएगी या योगात्मक अपक्रिया कहलाएगी, ऊष्मीय वियोजन अपक्रिया कहलाएगी या ऊष्मीय अपघटन अपक्रिया कहलाएगी। तो इस प्रश्न से संबंधित क्लियरिफिकेशन हम आपको अवेलेबल करा रहे हैं। आप बराबर हमारी आवाज और अपनी स्क्रीन पर नजर रखेंगे। हम लोगों ने प्रश्न पढ़ लिया है। अब बात यह है कि हम कैसे पता लगाएंगे कि ये किस प्रकार की अपक्रिया है। तो सबसे पहले हमने ये देखा कि प्रश्न में कौन सी चीजें दी गई हैं और कौन सी अपक्रिया करानी है इनके मध्य में और किस तरीके के उत्पाद बनेंगे। तो यहां पर कहा जा रहा है एथिलीन और हाइड्रोजन की क्रिया निकिल चूर्ण की उपस्थिति में करानी है। तो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि हमने एथिलीन ले लिया है। एथिलीन का सूत्र होता है सी टू एच फोर और हाइड्रोजन का हो जाएगा एच टू। तो अभिकारक के रूप में हमारे पास है C two H four plus H two और यहां पर तीर का निशान लगाया है। आपको पता है कि रासायनिक समीकरण में जितनी भी विशिष्ट अवस्थाएं होती हैं वो तीर के चिन्ह के ऊपर या नीचे प्रदर्शित की जाती हैं। तो यहां पर निकिल का चूर्ण है तो निकिल का जो प्रतीक होता है एनआई, वो यहाँ पर दर्शा दिया गया है और नीचे टेम्परेचर लिखा गया है 300 डिग्री सेल्सियस। अब जब ये अपक्रिया हो रही है तो उत्पाद के रूप में हमें मिल रहा है C2H6। अब आप सभी लोग जानते हैं कि C2H6 क्या होता है, ये होता है एथेन। पूरी समीकरण आपने देखा, यहां पर आप देख रहे हैं कि अभिकारक के रूप में दो चीजें यूज हो रही हैं और उत्पाद के रूप में हमें एक चीज प्राप्त हो रही है। अब यदि हमने रासायनिक अपक्रियाओं के प्रकारों को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ रखा है तो हम बहुत आसानी से आइडेंटिफाई कर लेंगे कि ये किस प्रकार की अपक्रिया है। तो यहां पर हम सीधे उत्तर वाले पॉइंट का डिस्कशन करेंगे ताकि वीडियो लंबा ना हो और ज्यादा से ज्यादा सवाल एक वीडियो में कवर किए जा सकें। तो आपको पता है ना कि जो योगात्मक अपक्रिया होती है वो अपक्रिया परिभाषा क्या देती है, ये कहती है कि ऐसी अपक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ संयोग करें और केवल एक नया पदार्थ प्राप्त हो, योगात्मक अपक्रिया कहलाती है। अभिकारक के रूप में दो या दो से ज्यादा चीजें हो जाए लेकिन उत्पाद के रूप में केवल एक चीज मिले तो ये योगात्मक अपक्रिया कहलाएगी। आप देख रहे हैं स्क्रीन पे कि अभिकारक के रूप में दो चीजें हैं, एथिलीन और हाइड्रोजन, और उत्पाद के रूप में हमारे पास केवल एथेन है। तो डेफिनेटली यहां पर जो प्रश्न का सही जवाब है यह है योगात्मक अपक्रिया। ये उदाहरण योगात्मक अपक्रिया को निरूपित कर रहा है। एक चीज और ध्यान रखिएगा कि योगात्मक अपक्रिया को संयोजन अपक्रिया भी कहते हैं। तो हो सकता है कि विकल्प आपको बदल दे और वहां आप कंफ्यूज ना हो, तो इसलिए बेहतर रहेगा कि आप अपने दिमाग में ये बात रखेंगे कि योगात्मक अपक्रिया को ही संयोजन अपक्रिया कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर दो आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर दो के अनुसार लेड नाइट्रेट का रासायनिक सूत्र क्या होता है? नीचे चार विकल्प दिए गए हैं। आप प्रश्न आपकी स्क्रीन पर देख रहे हैं और आपको यह पता है कि यदि हमें लेड आयन का और नाइट्रेट आयन का सूत्र मालूम है, इन मूलकों के सूत्र मालूम है, तो हम लेड नाइट्रेट यौगिक का रासायनिक सूत्र आसानी से फाइंड अप कर पाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर दो का सोल्यूशन आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि हमने लेड नाइट्रेट को दो हिस्सों में कन्वर्ट कर दिया है, लेड और नाइट्रेट। लेड का हमने सूत्र रखा है, ये एक रेडिकल है, मूलक है और धनात्मक मूलक है, तो इसका सूत्र है Pb प्लस प्लस, जहां प्लस प्लस ये टू प्लस लेड की संयोजकता है। और नाइट्रेट जो है वो इसका फार्मूला रहेगा NO3 माइनस। अब यहां पर जब इनका कॉम्बिनेशन होगा तो इनकी संयोजकताएं एक दूसरे के नीचे की ओर विस्थापित हो जाएंगे या आकर के अरेंज हो जाएंगी, सेट हो जाएंगे। आप अपनी लैंग्वेज में कैसा भी बोल सकते हैं। तो नाइट्रेट की संयोजकता तो कितनी है, माइनस वन, तो वो लेड के नीचे आ जाएगी और लेड की संयोजकता नाइट्रेट के नीचे चली आएगी। तो वन को हम दिखाते नहीं है, तो आप इसीलिए देख रहे हैं कि लेड नाइट्रेट का सूत्र जो स्क्रीन पे दिख रहा है वो है Pb NO3 का होल ट्वाइस, ट्वाइस कहां लगता है? नीचे की ओर। स्क्वायर कहां लगता है? ऊपर की ओर। तो आई होप कि आप समझ गए हैं कि question number B lead nitrate का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो वो सूत्र होता है PbNO3 का होल ट्वाइस। विकल्प बी पूरी तरीके से सही है। क्वेश्चन नंबर 3 आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या 3 आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है। क्वेश्चन कह रहा है कि जल के वैद्युत अपघटन में मुक्त हुई हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का मोलर अनुपात क्या होगा? एक अनुपात एक होगा या दो अनुपात एक होगा, चार अनुपात एक होगा या एक अनुपात दो होगा। तो आप सभी लोग जान रहे हैं सही जवाब प्राप्त करने के लिए इस सवाल का हमें जल के वैद्युत अपघटन का रासायनिक समीकरण नोट करना होगा और फिर देखना होगा कि जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन है उनमें क्या रेशियो निकला है आयतन की दृष्टि से या मोलर अनुपात के रूप में। स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं कि जल के वैद्युत अपघटन के फलस्वरूप जो रासायनिक समीकरण प्राप्त होता है वो नोट है। 2H2O एरो का निशान लगा हुआ है और 2H2 प्लस O2, यहां पर अभिकारक के रूप में क्या है? जल। और जब इसका वैद्युत अपघटन कर दिया गया है तो यह हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैसों में कन्वर्ट हो गया है। जल लिक्विड स्टेज में था, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ये गैस की स्टेज पर है। तो अब हम यहाँ पर जब इस रासायनिक समीकरण को बैलेंस कर लेते हैं, बैलेंस करने के बाद हम इसको देखते हैं तो हाइड्रोजन के कितने मॉलिक्यूल्स हैं? 2, और ऑक्सीजन का कितना मॉलिक्यूल्स है? 1। तो इसका मतलब ये है कि एक बार प्रश्न में नजर करेंगे, प्रश्न ये कह रहा है कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का मोलर अनुपात क्या है, तो आपका सही जवाब आ रहा है दो अनुपात एक। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 3 का पार्ट बी पूरी तरीके से सही है। एक बार फिर से आप स्क्रीन पे देखेंगे, हाइड्रोजन के 2 मॉलिक्यूल्स हैं और ऑक्सीजन का 1 मॉलिक्यूल्स है, इसीलिए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का वैद्युत अपघटन के फलस्वरूप जो मोलर अनुपात होगा वो दो अनुपात एक होगा। लेकिन आपका एग्जामिनेशन के दौरान आपको कंफ्यूज करने के लिए इस सवाल को, को बदल सकते हैं और आपसे ये पूछ सकते हैं कि जल के वैद्युत अपघटन के फलस्वरूप ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का मोलर अनुपात क्या होगा। तो अभी आप देख रहे हैं कि ऑक्सीजन का एक मॉलिक्यूल्स है, हाइड्रोजन के 2 मॉलिक्यूल्स हैं, तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का मोलर अनुपात होगा एक अनुपात दो। फिलहाल जो प्रश्न दिया गया है उसके हिसाब से आंसर सही है दो अनुपात एक। क्वेश्चन नंबर 4 आपकी स्क्रीन पर। बहुत अच्छा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि तेल के नमूने को लंबे समय तक ताजा बनाए रखने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयोग की जाती है। चार विकल्प दिए गए। पहला है कार्बन डाइऑक्साइड एवं ऑक्सीजन गैस, दूसरा नाइट्रोजन तथा ऑक्सीजन गैस, तीसरा है कार्बन डाइऑक्साइड तथा हीलियम, और चौथा है हीलियम तथा नाइट्रोजन गैस। और इस पर हम विचार करते हैं और सही जवाब ढूंढ करके आपके साथ साझा करते हैं।
जब आप पाठ को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ेंगे तो वहां पर एक टॉपिक मिलेगा आपको, विकृत गंधिता, रेंसिडिटी। इसमें क्या बताया जाता है? इसमें आपको यह बताया जाता है कि जब तेल अथवा वसायुक्त खाद्य सामग्रियों को लंबे समय तक सुरक्षित रखना होता है तो उनमें उपापचयन को रोकने के लिए प्रतिऑक्साइड पदार्थ मिलाए जाते हैं। बस इसी लाइन में आपका जवाब छुपा है, प्रतिऑक्साइड पदार्थ मिलाए जाते हैं। इसका मतलब यह है कि वे पदार्थ मिलाए जाएंगे जिसमें ऑक्सीजन की उपस्थिति ना हो। तो आप देखते हैं भाई क्वेश्चन नंबर चार का विकल्प ए देखते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड तथा ऑक्सीजन। कार्बन डाइऑक्साइड में भी ऑक्सीजन उपस्थित है और ऑक्सीजन अलग से है ही, तो ये सही जवाब नहीं हो सकता। नाइट्रोजन तथा ऑक्सीजन, यहां पर भी ऑक्सीजन आ गया है इस विकल्प पे, ये भी एक सही उत्तर नहीं है। तीसरा नंबर देखते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड तथा हीलियम। तो देखिए हीलियम में तो ऑक्सीजन की उपस्थिति नहीं होती है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड CO2 में ऑक्सीजन उपस्थित होता है, तो ये भी सही जवाब नहीं होगा। और चौथा विकल्प देखेंगे, हीलियम तथा नाइट्रोजन। तो हम ये देखते हैं कि हीलियम का सूत्र होता है He और नाइट्रोजन का सूत्र होता है N। अब यहां पर हम देख रहे हैं, अगर गैस के रूप में देखेंगे तो N2, सीधे नाइट्रोजन को देखेंगे तो N। तो हम ये देख रहे हैं कि इस चौथे विकल्प में कोई भी ऑक्सीजन उपस्थित नहीं है, अर्थात ये प्रतिऑक्साइड पदार्थ हैं। दैट मीन्स क्वेश्चन नंबर चार का विकल्प डी पूरी तरीके से सही है। क्वेश्चन नंबर पांच आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर पांच वर्ष 2018 में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन कह रहा है कि वह प्रक्रिया जिसके कारण चांदी के ऊपर काली परत व तांबे के ऊपर हरी परत चढ़ जाती है, क्या कहलाती है? ये उदासीनीकरण की प्रक्रिया कहलाएगी या ऑक्सीकरण की प्रक्रिया कहलाएगी, अपचयन की प्रक्रिया कहलाएगी, संक्षारण की, की प्रक्रिया कहलाएगी। तो इसका आंसर समझने के लिए कुछ बातों का आपके साथ डिस्कस करना जरूरी है। इसके बाद आप स्वतः ही इसका जवाब समझ जाएंगे। देखिए सबसे पहले बात करते हैं चांदी की। तो जब हम चांदी को शुष्क या हाइड्रोजन सल्फाइड रहित वायु में खुला छोड़ देते हैं तो इस पर कोई भी प्रतिक्रिया नहीं होती है, लेकिन जब इसे अन्य तरह की वायु में खुला छोड़ दिया जाता है तो इसके ऊपर सिल्वर सल्फाइड अर्थात Ag2S की एक पतली परत बन जाती है और को काला अथवा धूमिल कर देती है। तो अभी आपको तो ये पता चला कि चांदी आखिर काली क्यों हो जाती है, क्योंकि हवा में चांदी के ऊपर सिल्वर सल्फाइड की एक पतली परत चढ़ जाती है जो उसके रंग को काला करती है। अब हम लोग बात करते हैं तांबे के ऊपर हरी परत चढ़ने की।
जब हम कापर को वायु में खुला छोड़ देते हैं तो कापर अपने आसपास का जो वातावरण होता है वहां से नमी और हवा के साथ क्रिया करके यौगिक बनाता है। और कौन सा यौगिक बनाता है? ये बनाता है कॉपर कार्बोनेट। और ये यौगिक जो तांबे का बर्तन या पात्र होता है उसके ऊपरी सतह पर हरे रंग में उभर आता है। तो अभी तो आपको पता चल गया कि वायु में चांदी के काले रंग और तांबे के बर्तन में हरे रंग का कारण क्या होता है। एक का कारण होता है चांदी का सिल्वर सल्फाइड Ag2S और एक का कारण होता है कॉपर कार्बोनेट। अब बात ये होगी कि आखिर चार विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही है और क्यों। और हमने आपको बताया था कि हम केवल सही उत्तर पर ही डिस्कशन करेंगे। तो यहां पर जो सही उत्तर है वो है संक्षारण। संक्षारण क्यों सही उत्तर है उसके बारे में जरा हम याद करेंगे कि जब हमने इस टॉपिक को पढ़ा है, इस किताब को पढ़ा है, पहले अध्याय को, तो हमें संक्षारण की परिभाषा बताई गई थी कि जब कोई धातु अपने आसपास अम्ल, आर्द्रता या वायु आदि के संपर्क में आती है तो वो संक्षारित हो जाती है। संक्षारित होने की ये प्रक्रिया संक्षारण कहलाती है। और संक्षारण के कारण जो धातु का चमकदार खुला हुआ तल है वो एक परत के कारण धुंधला हो जाता है, जिससे उसकी धात्विक चमक खो जाती है। इस तरीके से हम जान गए कि हमारा जो सही उत्तर है वो है संक्षारण। आशा करते हैं कि class 10 का ये science विषय का जो हमारा पहला लेक्चर है या पहला क्लियरिफिकेशन है, इसको आपने एंजॉय किया होगा। आज पांच सवाल हो पा रहे हैं क्योंकि लगभग पंद्रह मिनट का वीडियो हो रहा है और मैं ये चाहता हूं कि छोटे-छोटे वीडियो के माध्यम से आपसे जुड़ा रहूं। आशा करते हैं कि हमारी टीम द्वारा जो सहूलियत आपको मुहैया कराई जा रही है उसका आप आनंद ले रहे होंगे। यदि आपको हमारा चैनल पसंद आ रहा है तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें, अपने दोस्तों को बताएं, अपने स्कूल में साझा करें। यदि कहीं पर कोई कमी समझ में आ रही है या किसी प्रश्न के उत्तर पे डाउट है जो हमने बताया है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में हमें मेंशन कर सकते हैं। मैं आपका दोस्त और होस्ट इमरान खान, जल्द ही एक नए वीडियो में फिर से मुलाकात होगी। बस एक ही चीज कहेंगे कि जहां चाह वहां राह। धन्यवाद।